Hello guys, welcome back to our YouTube channel. जैसे मैं आप लोगों को टेलीग्राम पे पोस्ट किया था कि आज की जो वीडियो है काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाला है, क्योंकि आज जो वीडियो है इसमें यहाँ पे आप लोग को एक्सप्लेन करने वाला हूँ कि आप श्योर शॉट कैसे ट्रेड ले सकते हो with the help of S S N R level, strong support and resistance level. ठीक है, जो लोग इसका प्रीवियस वीडियो नहीं देखे हो जिसमें मैंने एस एस एन आर क्या होता है, एस एन आर क्या होता है, कंप्लीट डिटेल्स मैंने एक्सप्लेन किया हुआ है, टाइप ऑफ एस एन आर क्या होता है, ठीक है, आपको कहाँ पे ट्रेड लेना है, सब कुछ मैंने वो वीडियो पे एक्सप्लेन किया हुआ। वो वीडियो को पहले देख लेना, उसके बाद ये वीडियो को कंटिन्यू करना, देन ताकि आप लोग को समझ में ईजीली आएगा। ठीक है, देखो हमने कल डिसाइड मतलब डिस्कस किया हुआ था, तीन टाइप का एस एस एन आर level होता है। ठीक है, एक होता है आपका लोनली टाइप कैंडल, ठीक है, लोनली कैंडल, दूसरा होता है बाउंसिंग बैक कैंडल, तीसरा होता है आपका स्टॉक एरिया जो घोस्ट एस एन आर level हम लोग बोलते हैं, घोस्ट S S N R level हम लोग जिसको बोलते हैं। ठीक है, तो उसके बारे में डिटेल ऑलरेडी एक्सप्लेन किया हुआ। तो आज हम लोग डिसाइड मतलब डिस्कस करेंगे यहाँ पे कि कैसे हम लोग एस एन आर level पे श्योर शॉट ट्रेड ले। ठीक है, देखो फर्स्ट ऑफ ऑल आपको क्या करना है, फाइंड आउट करना है एक लेवल वो स्ट्रॉन्ग है कि वीक है। ठीक है, देखो अगर आप मतलब कहीं पे भी मतलब अगर मूवमेंट देख रहे हो, सपोज ये लेवल है हमने फाइंड किया, ठीक है, इसको अगर हम लोग देखेंगे, मैं यहाँ पे जूम आउट कर देता हूँ, सॉरी फुल स्क्रीन कर देता हूँ। ठीक है, तो अगर आप ये लेवल देखोगे, इसको अगर हम लोग कंसीडर करेंगे as a S N R level, ठीक है, तो एस एन आर level पे क्या होता है कि आपको एक रेस्पेक्टेड लेवल फाइंड करना होगा जहाँ पे बहुत सारे कैंडल रिजेक्शन ले रहा होगा और एक आपका मतलब एस एन आर टाइप का वहाँ पे मतलब क्या कि रेजिस्टेंस जैसा वो वर्क कर रहा होगा। ठीक है, जैसे कि देखो ये ग्रीन कैंडल रिजेक्शन लिया, उसके बाद रेड कैंडल हुआ, फिर अगर हम लोग ये एरिया कंसीडर करेंगे तो इसको भी हम लोग ले सकते हैं, ये ग्रीन रिजेक्शन, उसके बाद रेड, ग्रीन के बाद फिर रेड, फिर इसको भी हम लोग ले सकते हैं ग्रीन के बाद रेड, ये भी है ग्रीन के बाद रेड। ठीक है, तो ये जो है अभी अगर हम लोग हिस्ट्री देखेंगे, सपोज आपने इसी कहीं पोजीशन में है, ठीक है, आप ये, ये पोजीशन में कहीं पे अभी प्रेजेंट पोजीशन है, आपको लेना है ट्रेड ये पोजीशन पे, आपको यहाँ पे क्या डिसाइड करना है। ठीक है, बहुत लोग ट्रेडर यहाँ पे क्या गलती करते हैं ना, देखो एस एन आर से लोग ट्रेड लेते हैं, वो लोग हिस्ट्री देख लेते हैं कि यहाँ पे रिजेक्शन है तो फिर यहाँ पे डाउन जाएगा, रेजिस्टेंस लेवल है तो डाउन जाएगा, तो वहाँ पे इजीली वहाँ पे directly next to the candle rejection के बाद वो लोग डाउनवर्ड अपोजिट डायरेक्शन के लिए प्लेस कर लेते हैं। ठीक है, बट उनको साइकोलॉजी पता नहीं है। ठीक है, तो यहाँ पे आता है candlestick psychology. ठीक है, तो आपको मैं डिटेल में यहाँ पे बताने वाला हूँ कि आप कैसे वीक देख के डिसाइड करोगे कि यहाँ पे क्या होने वाला है, कहाँ पर रिजेक्शन लेने वाला है। देखो भाई, ये जो जितना डीपली मैं आपको यहाँ पे एनालिसिस करके बता रहा हूँ ना, आई डोंट थिंक सो आपको कोई भी बताएगा यहाँ पे। यूट्यूब पे आप ऐसे कोई भी चैनल सर्च कर लो जो आपको इतना डिटेल फ्री में बता रहा होगा, ठीक है। मेरे जितना कोर्स में है मैं कोशिश कर रहा हूँ आप लोग को यहाँ पे देने के लिए, ठीक है। देखो सब कुछ नहीं दे सकता हूँ क्योंकि सब कुछ अगर दे दूंगा तो मेरा वैल्यू क्या रहेगा अपना, समझ रहे हो ना। बट मैं कोशिश करता हूँ जितना मैक्सिमम हो पाएगा मैं आप लोग को दूँ, जो आपको ज़रूरत है वही चीज़ मैं आप लोग को प्रोवाइड करूँ, ठीक है। अगर अभी तक मेरे चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया है देन प्लीज़ सब्सक्राइब कर देना और एक लाइक करके एक कमेंट कर देना, जिससे मुझे मोटिवेशन मिलता है ऐसे ही लर्निंग वाला कंटेंट आप लोग को देता रहूँ कंटिन्यूस, ठीक है। तो बहुत सारे ट्रेडर यहाँ पे क्या गलती करेंगे, ये जो कैंडल आएगा, अगर आपने देखा ये कैंडल जस्ट उसी लाइन के ऊपर क्लोज हुआ, but maximum 90% of the trader यहाँ पे क्या करेंगे, डाउनवर्ड डायरेक्शन के लिए प्लेस करेंगे। क्योंकि आप भी खुद सोचना, अगर आप ये ऐसे स्ट्रॉन्ग लेवल आप देख रहे हो कि कई बार यहाँ पे रिजेक्शन हुआ है, ये रिजेक्शन है, ये रिजेक्शन है, ये रिजेक्शन, मतलब 5-6 बार है, आपको यहाँ पे दिख रहा है काफ़ी स्ट्रॉन्ग लेवल है। तो आप ये गलती कॉमन है, मतलब हर कोई ट्रेडर नॉर्मल ट्रेडर कर सकता है, बट आप अगर देखोगे कितना स्ट्रॉन्ग लेवल है, आप देख रहे हो ये रिजेक्शन है, यहाँ पे रिजेक्शन है, यहाँ पे रिजेक्शन है, यहाँ पे रिजेक्शन है, यहाँ पे सपोर्ट है, तो बहुत रेस्पेक्टेड लेवल है, यहाँ पे रेजिस्टेंस लेवल है। तो इतना स्ट्रॉन्ग लेवल होने के बाद भी वहाँ पे उसने ब्रेक किया। तो आप यहाँ पे क्या करते, ये लेवल देख के आप यहाँ पे ट्रेड प्लेस कर देते, जो नॉर्मल ट्रेडर करते हैं। बट आपको एज ए प्रोफेशनल ट्रेडर जब सोचना मतलब सोचोगे आप क्या क्या चीज़ यहाँ पे देखो, देखो मैं आपको बता रहा हूँ, देखो इतना डीपली आपको कोई नहीं बताएगा, ठीक है। तो बार बार इसलिए बोल रहा हूँ, कुछ बंदे हैं जो मतलब वीडियो को शेयर करते हैं भाई डिसलाइक करवाने के लिए, ठीक है भाई। अगर नहीं देखना है वीडियो मत आओ, मैं आपको थोड़ी फोर्स कर रहा हूँ यहाँ पे मेरे चैनल पे आके आप वीडियो देखो, ठीक है। तो देखो मैं लोगों को सिखा रहा हूँ फ्री में, तो आप अप्रिशिएट करना चाहिए, ना कि लोगों को ऐसे कुछ एक ऐसा बंदा है जो मतलब कुछ मतलब नहीं है उसका, बस चैनल को मतलब लिंक शेयर करता है भाई इसका वीडियो को डिसलाइक मारो, ठीक है भाई। डिसलाइक मारने लायक जैसा अगर कोई चीज़ होता मारो, मुझे कोई नहीं बोलो। और अगर डिसलाइक मार रहे हो देन कमेंट सेक्शन में भी बताओ कि आपको क्या गलत लगा इसमें, ठीक है। जो चीज़ मैं आगे कोशिश करूँगा उसको मॉडिफाई करने के लिए, अपने अंदर वो चीज़ लाने के लिए कि हाँ ये चीज़ मैंने देखा इसलिए आपका ये गलती है, इसलिए मैंने यहाँ पे डिसलाइक मारा। रीजन मेंशन कर दो, मैं कमेंट हर किसी का मतलब पढ़ता हूँ, ऐसा नहीं कि नहीं पढ़ता हूँ, रिप्लाई नहीं दे पाता हूँ अलग बात है, क्योंकि आप देखे होंगे क्योंकि काफ़ी सारा टाइम मतलब इतना टाइम मेरे पास होता नहीं है, बट फिर भी मैं उस दिन नहीं तो अगला दिन मैं उस मतलब कमेंट सब कुछ मैं मतलब रीड हर किसी का कमेंट करता हूँ। तो ये मत सोचना रेस्पॉन्स नहीं दे रहा हूँ मतलब कमेंट नहीं करूँगा, कमेंट करना हर कोई, ठीक है, जो भी सही है जो भी गलत है सब कुछ करना, ताकि उससे मुझे और भी ज़्यादा मतलब मोटिवेट करता है, ठीक है। देखो नॉर्मली अगर एक ट्रेडर अगर आप देखेगा मतलब आप सोचोगे कि मार्केट ने यहाँ पे जिगजैग मूवमेंट किया तो क्या हुआ, ऊपर गया फिर नीचे आया, फिर ऊपर गया फिर नीचे आया, फिर ऊपर जा रहा, तो यहाँ से फिर ये नीचे आने वाला है, क्योंकि ये जो लेवल है काफ़ी स्ट्रॉन्ग लेवल है। आपने हिस्ट्री भी देखा हुआ है, यहाँ पे बहुत सारे लेवल पे ये रिजेक्शन लिया हुआ, समझ रहे हो ना।
रिकॉर्डिंग तो हो रहा है ना, क्योंकि इससे पहले मैंने एक बार रिकॉर्डिंग किया, पंद्रह मिनट वीडियो बनाने के बाद पता चल रहा है कि रिकॉर्डिंग स्टार्ट नहीं हुआ। फिर से मुझे अभी उसी एफर्ट दे के फिर से वही वीडियो बनाना पड़ रहा है, हंड्रेड परसेंट दे के। कोशिश करूँगा इसमें और ज़्यादा एनर्जी दूँ, ठीक है। देखो मार्केट ने क्या किया, अगर आप इस लेवल को कंसीडर करोगे as a S N R level, ठीक है, बट ये जो Resistance लेवल है एज ए मतलब क्या कि प्रीवियस हिस्ट्री अगर आप देखोगे S S N R level है, ठीक है, strong bouncing back support and resistance level S N R level है, ठीक है, क्योंकि बहुत बार यहाँ पे यहाँ से ये बाउंस बैक हुआ है, ठीक है। तो फिर जब आप इस पोजीशन से ये ऊपर जा रहा है मार्केट, आपको देखना है कि जब मार्केट आपका ट्रेंड तो डाउनवर्ड है, ठीक है, क्योंकि अगर आप देखोगे यहाँ पे ये जो है अभी मेजर ट्रेंड जो है अभी इस पोजीशन अगर आप देखोगे डाउन ट्रेंड है, तो मोस्ट प्रॉफिटेबल मतलब ट्रेड होगा डाउन के लिए, ठीक है। बट जब मार्केट यहाँ से जाएगा, आपको ट्रेड कब कर, करना है, SNR LEVEL पे आपको ट्रेड करना है, बट SNR LEVEL पे आपको क्या चीज़ देखना है, उसका हिस्ट्री कुछ टाइम के लिए देखना है। जब आपका ग्रीन कैंडल का size as compare to red candle बड़ा होगा उसका प्रीवियस कुछ टाइम के लिए, तो फिर आपको वहाँ पे देखना है क्या करना है, ठीक है। अगर आप देखोगे यहाँ पे ग्रीन बड़ा, ये दो कैंडल मिला के ये ग्रीन के रेड कैंडल इससे बड़ा ही होगा, ये ग्रीन ये रेड, ग्रीन बड़ा रेड छोटा, ग्रीन बड़ा रेड छोटा, फिर रेड छोटा ग्रीन बड़ा, तो ये ग्रीन कैंडल बड़ा है रेड कैंडल छोटा है। और ये जो कैंडल फॉर्मेशन हो रहा है, कैंडल का कोई भी यहाँ पे वीक नहीं है, ठीक है, वीक नहीं है मतलब वीक आपको क्या इंडिकेटेड करता है, इन वीक मतलब आप सिंपली डब्ल्यू आई सी के, ठीक है, जो शेडो बोलते हैं, ठीक है। वीक यहाँ पे आप मतलब वीक भी ले सकते हो, डब्ल्यू ई ए के भी ले सकते हो, क्योंकि इसका मतलब क्या है, जब एक कैंडल का वीक बड़ा होता है as compare to body, that means वहाँ पे उसका ऑपोजिट कलर का मतलब एंट्री मिलता है। जैसे कि अगर रेड का मतलब आपका वीक ज़्यादा हो रहा है, मतलब नीचे से या फिर ऊपर साइड से रेड कैंडल पे अगर वीक बड़ा बड़ा हो रहा है, देन वहाँ पे बायर्स एंट्री होने वाला है, इंडिकेट करता है, ठीक है। बट अगर आप देखोगे इसका प्रीवियस जो मार्केट इतना स्ट्रॉन्ग डाउन के बाद, ये डाउन के बाद यहाँ पे कंसोलिडेट हुआ, फिर मार्केट जब ऊपर जा रहा है तो ग्रीन कैंडल का साइज बड़ा बन रहा है और रेड कैंडल का साइज जो है छोटा छोटा बन रहा है। और यहाँ पे भी जो कैंडल क्लोज हुआ उसका कोई ऊपर से मतलब सेलर प्रेशर है नहीं। सो that क्या है कि यहाँ पे जो है मार्केट ने इसको ब्रेक किया और कंटिन्यूस देखो यहाँ से मार्केट ये ऊपर डायरेक्शन के लिए गया हुआ है, ठीक है। फिर अगर आप यहाँ पे अगर आप देखोगे ये जो लेवल है, ठीक है, तो मैं इसको एक हॉरिजॉन्टल लाइन आपको ड्रॉ कर देता हूँ। देखो मैं आपको समझाने के लिए कोशिश कर रहा हूँ आपको कहाँ पे ट्रेड लेना कहाँ पे नहीं लेना है, सिंपल सी बात है। तो मैं अगर इस लेवल को लेता हूँ, मैं यहाँ पे मतलब क्या कि एरिया मतलब कर देता हूँ ताकि कुछ शेडो को भी मैं ले लूँ, ताकि आप लोग को समझने के लिए क्लियर हो जाएगा, ठीक है। तो अगर आप देखोगे ये जो लेवल है प्रीवियस लेवल, ये लेवल आप देख लो, यहाँ पे हिस्ट्री अगर हम लोग देखेंगे, चलो इसको मैं डिलीट कर देता हूँ। आप हिस्ट्री अगर आप देखोगे, ये जो बॉटम वाला लाइन है, देखो यहाँ से रिजेक्शन लेके नीचे आया, इसने भी देखो ग्रीन के बाद रेड बना, ये ग्रीन के बाद रेड बना, ठीक है, तो रेस्पेक्ट कर रहा है, ठीक है, वो लेवल आपका एक रेस्पेक्टेड Resistance level है। अभी Support देखना है, ठीक है, ये लेवल अगर आप देखोगे, ये ग्रीन लेवल अभी अभी आप देखो, ठीक है, वहाँ पे हम लोग ब्लू लेवल देख रहे थे, तो ये जो एरिया है आपका एक डिमांड जोन है। मैंने सप्लाई एंड डिमांड जोन के बारे में आप लोग को बताया, ठीक है। अगर ये ऊपर लाइन भी आप देखते हो, देखो वहाँ पे भी ये रिजेक्शन लेके ग्रीन के बाद रेड हुआ, फिर ग्रीन के बाद रेड हुआ, फिर अगर आप यहाँ पे अगर आप देखोगे, ये देखो ये रेड कैंडल रिजेक्शन हुआ, उसके बाद ग्रीन कैंडल हुआ, फिर ये रेड के बाद ग्रीन हुआ, फिर देखो रेड के बाद ग्रीन हुआ, ठीक है, देखो रेड के बाद ग्रीन हुआ। तो अगर आपको यहाँ पे अगर आपको देखना है, सपोज अभी क्या है कि मार्केट ऊपर से नीचे आ रहा है, ठीक है, तो आपको यहाँ पे क्या देखना है, सिंपल सी बात है, जब आप देख रहे हो मार्केट इस लेवल पे है और क्या है कि एक बार इस पोजीशन से आके रिजेक्शन ले लिया, ठीक है, फिर ये मार्केट फिर नीचे आ रहा है, तो सपोज इस पोजीशन में आप क्या करोगे, ये जो कैंडल फॉर्मेशन हो रहा है यहाँ पे आप क्या करोगे, देखो जब ट्रेंड आपका डाउनवर्ड डायरेक्शन है और बॉटम साइड से आपका वीक बड़ा बन रहा है, that means क्या कि वहाँ पे बायर्स एंट्री मिल रहा है, ठीक है, बायर्स एंट्री हो रहा है और आपका जो है सेलर्स धीरे धीरे वीक बनता जा रहा है, ठीक है, क्योंकि अगर आप देखोगे यहाँ पे ऊपर से जब ये नीचे आ रहा था, देखो रेड कैंडल बड़ा है ग्रीन छोटा है, फिर रेड ग्रीन छोटा है, रेड बड़ा है ग्रीन छोटा है, तो ये जो है ट्रेंड कंटिन्यूस डाउन चल रहा था। बट फिर इसी पोजीशन से देखो ये शेडो बनाना स्टार्ट किया और धीरे धीरे देखो शेडो का इंक्रीज हुआ है। देखो ये कैंडल का शेडो देखो, फिर इसका शेडो देखो, फिर इसका शेडो देखो और इसका शेडो देखो, ठीक है, तो धीरे धीरे क्या कि जो है शेडो इंक्रीज होने लगा है, ठीक है। तो आपको क्या करना है, जब ये रिजेक्शन लेगा और इस टाइप का एक स्ट्रॉन्गर मतलब रिजेक्शन आपको देखने को मिलेगा, जैसे कि ये रिजेक्शन हुआ, फिर आपको क्या करना है, देखो आपको ट्रेड लेना है SNR LEVEL पे रेड कैंडल के बाद, मतलब अगर वो रिजेक्शन होता है वैसे एक स्ट्रॉन्ग रिजेक्शन देखने को मिलता है और वो SSNR LEVEL पे रेड कैंडल क्लोज होता है, then आपको अपवर्ड के लिए लेना है। अगर आपको देख रहा है कि वो रिजेक्शन लेके ऑलरेडी ग्रीन हो चुका है, then वहाँ पे आपको ट्रेड नहीं लेना है, क्योंकि कई बार क्या होता है SNR LEVEL पे बायर्स एंड सेलर्स के बीच में फाइट चलता है, मतलब बायर्स होता है फिर सेलर्स होता है, मतलब green red green red green red candle formation होता है। जैसे आप इस पोजीशन में देखो, ये कैंडल ने तो यहाँ से रिजेक्शन लिया, उसके बाद ग्रीन कैंडल हो गया, फिर आप देखो ग्रीन के बाद रेड आया, फिर ग्रीन हुआ रेड हुआ ग्रीन हुआ रेड हुआ ग्रीन हुआ रेड हुआ, तो काफ़ी टाइम तक यहाँ पे ऐसे ही चल रहा था। तो आपको क्या है कि पहला जब मार्केट ऊपर से नीचे आएगा, एक बार रिजेक्शन ले लिया, फिर मार्केट अगर ऊपर जाता है, फिर जब ये नीचे आएगा तो आपको उसका वीक देखना है कि किस किस पोजीशन से वो वीक मतलब उसका शेडो बन रहा है, ठीक है। जब एक रेड कैंडल का शेडो इंक्रीज होता जाता है ऊपर से या फिर नीचे से कहीं से भी, तो क्या होता है कि वहाँ पे बायर्स एंट्री देखने को मिलता है, ठीक है। अगर आप इस लेवल को देखोगे, हमने जो लेवल ड्रॉ किया है बॉटम वाला लेवल, ये बॉटम लेवल आपका एक स्ट्रॉन्ग लेवल है, ठीक है। तो अगर इसका अगर आप वीक देखोगे, जिस टाइप का ये वीक फॉर्मेशन हो रहा है, कितना नीचे से ये ऊपर गया हुआ है, ठीक है। That means यहाँ पे ये इंडिकेट कर रहा है आपका बायर्स एंट्री होने वाला। बट आपको ट्रेड कब लेना, इसका प्रीवियस का रिजेक्शन आप देख लो, ये रिजेक्शन है, ठीक है। तो इसका प्रीवियस रिजेक्शन इस लेवल से, तो ये कैंडल का रिजेक्शन एटलीस्ट क्लोजिंग जो है इस लेवल के ऊपर क्लोज होना चाहिए, और ये न्यू लो ऑलरेडी क्रिएटेड है। तो क्या है कि अगर इसके ऊपर ये क्लोज होगा और इस लेवल पे कोई एक स्ट्रॉन्ग SNR LEVEL होगा तो मार्केट यहाँ से ऊपर जाएगा। अदरवाइज क्या कर रहा है देखो, ये मार्केट इस लेवल को ब्रेक करने के लिए कोशिश कर रहा है, अगर इसको ब्रेक करेगा देन मार्केट वहाँ से डाउन के लिए जाएगा, ठीक है ना। सिंपल सा बात है, आपको SNR LEVEL पे रिजेक्शन देखना है, ठीक है, कि किस टाइप का रिजेक्शन बन रहा है। जैसे अगर आप ये लेवल देख रहे हो, इसने क्या कि रिजेक्शन लिया हुआ, इसने भी रिजेक्शन लिया, तो मेरे हिसाब से ये भी रिजेक्शन लेना चाहिए और इस लाइन के ऊपर क्लोज होना चाहिए। अगर इसके ऊपर ये क्लोज होता है तो फिर हम लोग वहाँ पे ऑफर डायरेक्शन के लिए फिर जाएंगे, समझ रहे हो ना। आपको ऐसे लेवल फाइंड करना है जहाँ पे एक रेस्पेक्टेड लेवल होगा और उसका वीक को देखना है, शेडो को देखना है। अगर आप देखोगे कहीं जहाँ पे ज़्यादा शेडो बन रहा होगा, ये सिंपली बात देख लो, ठीक है। अगर आप देखोगे ये आपका एक रेजिस्टेंस लेवल है, सिंपल सा बात है। अगर आप ये देखोगे ये आपका एक रेजिस्टेंस लेवल है, तो मार्केट ने क्या किया, ऊपर से ये रिजेक्शन लेके आके नीचे आया। तो मैक्सिमम ट्रेडर यहाँ पे क्या करेंगे, देखेंगे कि हाँ इसने रिजेक्शन लिया, रेड हुआ, फिर रेड हुआ, और इसने भी ऊपर जाके फिर रेड आके नीचे आया, तो रिजेक्शन लिया, that mean चलो डाउन के लिए। बट आपने यहाँ पे गलती क्या कर रहे हो, मैंने आपको ऑलरेडी एक्सप्लेन किया है, जब एक कैंडल का वीक बड़ा होता है और वो कैंडल अगर सपोज रेड है, देन वहाँ पे ग्रीन कैंडल का एंट्री होने का चांसेस बहुत ज़्यादा होता है, if there will be any SSNR level और SNR LEVEL, ठीक है। अगर आप ये लेवल देखोगे, ये आपका एक स्ट्रॉन्ग लेवल होने वाला है, क्योंकि अगर मैं जूम आउट करके दिखाता हूँ, यहाँ पे ये जो Support लिया हुआ है, फिर देखो यहाँ पे ये मतलब रेस्पेक्ट किया हुआ है ग्रीन के बाद रेड, फिर देखो green red green red green red हुआ, ग्रीन रेड ग्रीन रेड, तो ये आपका एक रेस्पेक्टेड लेवल है, ठीक है। तो आपको अभी क्या करना है, जैसे कि आपको देखना है कि उसका वीक जो फॉर्मेशन हो रहा है क्या हुआ। देखो मार्केट यहाँ से रिजेक्शन लेके नीचे आया और इसने ऊपर जाके फिर वहाँ से रिजेक्शन। मैं आपको क्या बोला था, अगर रेड कैंडल का वीक बनता है, ऊपर में हो नीचे हो, ठीक है, बड़ा बड़ा वीक होता है, that means वो आपका एक इंडिकेशन कर देता है कि वहाँ पे बायर्स एंट्री होने वाला है, ठीक है। बट बायर्स एंट्री के लिए वहाँ पे एक स्ट्रॉन्ग लेवल होना चाहिए। जो चीज़ आप यहाँ पे देख रहे हो, ये लेवल आपका एक Support लेवल है, ये कैंडल ऊपर से जाकर रिजेक्शन लेके आया, तो मैक्सिमम ट्रेडर यहाँ पे क्या करेंगे, अरे रेजिस्टेंस लेवल से तो इसने रिजेक्शन लिया, चलो डाउन के लिए चलते हैं, ठीक है। बट आपको यहाँ पे ऐसे नहीं करना है, आपको क्या करना है, अगर वो लाइन के ऊपर वो क्लोज होता है और रेड कैंडल का शेडो ज़्यादा होता है, तो फिर आपको क्या करना है, मतलब उसका अपोजिट डायरेक्शन पे आपको प्लेस करना। अगर वो कैंडल देख रहे हो कि एक स्ट्रॉन्ग कैंडल और आपका जो लेवल है इतना स्ट्रॉन्ग लेवल है नहीं, उसको ब्रेक कर रहा है, तो फिर आपको वहाँ पे ट्रेड नहीं लेना रिवर्सल के लिए। आप कंटिन्यूशन के लिए जा सकते हो बट रिवर्सल के लिए नहीं जा सकते हो। ये कैंडल आप देख लो, इसका शेड है, उसके बाद देखो ग्रीन कैंडल हुआ है, ठीक है। फिर आप देखोगे ये जो मार्केट यहाँ से नीचे गिरा हुआ है, देखो ये दोनों साइड ये कंटिन्यूशन ट्रेंड इंडिकेशन दिया। फिर आप देखोगे ये ऊपर से देखो ये रिजेक्शन लेके आया हुआ, तो रेड का यहाँ पे ये हुआ। बट अगर आप इस लेवल को देखोगे यहाँ पे कोई लेवल नहीं है, ठीक है। ये जो लेवल है यहाँ पे जो ये रिजेक्शन लिया हुआ, मैं आपको बोला उसका रिजेक्शन होना चाहिए प्लस वहाँ पे एक स्ट्रॉन्ग लेवल होना चाहिए, ठीक है। तो फिर अगर आप देखोगे इसने तो रिजेक्शन लिया, फिर अगला कैंडल पे उस, उसका अपोजिट डायरेक्शन के लिए फिर ये रिजेक्शन लिया। That means यहाँ पे क्या हो रहा है कि जो रेड कैंडल है, जो सेलर्स है, तो ये क्या हो रहा है धीरे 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 मतलब बायर्स एंट्री देने के लिए कोशिश कर रहा है। तो और उसके बाद देखो फिर इस लेवल से ये फिर ग्रीन हुआ है, ठीक है। अब देखो ये जो लेवल है, देखो इस लेवल यहाँ पे आपको लोनली कैंडल I think मिल जाएगा। तो चलो ये जो है कंसोलिडेट हुआ है, ये आपका एक Support एंड Resistance जैसा वर्क करेगा, ठीक है। आप देख रहे हो इस लेवल से फिर वो रिजेक्शन लेके ऊपर गया हुआ, ये जो लेवल है देखो रेजिस्टेंस लेवल, समझ रहे हो ना। तो आपको क्या करना, एक तो आपको देखना है आपका ट्रेंड क्या है, सिंपल सा बात, आपको first of all trend find out करना। अगर आपका मेजर ट्रेंड डाउनवर्ड डायरेक्शन के लिए है, यहाँ से अगर आप डाउन जा रहा है और यहाँ पे आपका एक Support लेवल है, सपोज मैं एग्जांपल के लिए बोल रहा हूँ, सपोज आपका यहाँ पे Support लेवल है, ठीक है। ये जो आप देख रहे हो काफ़ी सारा रिजेक्शन हुआ है और रेस्पेक्टेड लेवल है, क्योंकि बहुत सारे आप देख रहे हो ये बहुत स्ट्रॉन्ग लेवल है। तो अभी बहुत स्ट्रॉन्ग देखने के बाद आपको क्या चीज़ नोटिस करना, मैं यहाँ पे आपको दिखाता हूँ। जब मार्केट ये ऊपर से नीचे आ रहा है तो देखो कॉन्टिन्यूस तो रेड नहीं बन रहा है ना, बीच बीच में ग्रीन कैंडल भी बनेगा, ठीक है। तो क्या है कि अगर आप देख रहे हो जो ग्रीन कैंडल बन रहा है उसका साइज रेड कैंडल से क्या हो रहा है कि आपका छोटा है और आपका ट्रेंड डाउनवर्ड डायरेक्शन के लिए, that means वो आपका एक इंडिकेशन देता है कि कंटिन्यूशन ट्रेंड डाउन जाने वाला है, ठीक है। बट जो रेड कैंडल बन रहा है वो रेड का शेडो भी देखना है। अगर आपका रेड कैंडल जो बन रहा है उसका शेडो बड़ा बन रहा है एज कंपेयर टू बॉडी, तो आपको वहाँ पे देखना है कि ये जो है कैंडल रिवर्सल होने के लिए कोशिश कर रहा है। फिर जब मार्केट ऊपर जाएगा रेजिस्टेंस लेवल पे, फिर वहाँ पे आपको देखना है कि कहाँ पे सेलर्स एंट्री हो रहा है, मतलब ग्रीन कैंडल पे कहाँ पे ज़्यादा से ज़्यादा शेडो बन रहा है, तो वहाँ पे आपको ट्रेड ले सकते हो। सिंपल सा बात है। देखो यहाँ पे अगर आप देखोगे ये जो है बहुत टाइम तक कंसोलिडेट हुआ, फिर देखो यहाँ पे फिर वही green red red green red green red green बहुत टाइम जब चला, फिर ये लेवल को जब इसने ब्रेक किया तो फिर देखो मार्केट ये कंटिन्यूस डाउन चल रहा है।
ठीक है, तो ऐसे आपको एसेट्स फाइंड आउट करना होगा, स्ट्रॉन्ग लेवल फाइंड आउट करना, वहाँ पे उसका वीक देखना है। अगर आप देखोगे ये जो वीक लेवल है, देखो ये मार्केट ने क्या इंडिकेट किया है, ग्रीन कैंडल के बाद देखो फिर ये वीक बना, फिर इसका वीक देखो, फिर इसका वीक देखो, और ये हमारा अगर रेजिस्टेंस लेवल देखो, ये आपका SNR LEVEL है, इस लेवल से देखो ये रिजेक्शन लेके आके ग्रीन कैंडल बना, तो ग्रीन कैंडल के बाद अगर आपका ऐसे रिजेक्शन होता है that means वो आपका एक इंडिकेटर इंडिकेट करता है कि यहाँ पे जो है मार्केट डाउन जाने का चांसेस है, क्योंकि इसका जो शेडो है शेडो फॉल हुआ है। ठीक है, वैसे आपको अलग अलग एसेट्स पे आपको करना है। जब आप देख रहे हो जैसे कि मार्केट ये काफ़ी ऊपर तक आया हुआ है, आपको देखना है इस लेवल पे कोई रेजिस्टेंस लेवल है क्या। लॉन्गर टाइम फ्रेम आप कर लो, एक घंटा चार घंटा करके देख लो कि यहाँ पे कोई लेवल है क्या। ठीक है, तो अगर आप देखोगे ये आपका एज ए Support जैसा वर्क किया हुआ है। ठीक है, कई बार इसने Support जैसा वर्क किया हुआ है। अब देखोगे इसको अगर मैं ले लेता हूँ ग्रीन के बाद रेड, यहाँ पे देख लो, सॉरी रेड के बाद ग्रीन, रेड के बाद ग्रीन, फिर आप देखो ग्रीन के बाद रेड, इसने एक स्ट्रॉन्ग कैंडल ने इसको ब्रेक किया, उसके बाद देखो फिर रेड ग्रीन, तो फिर ऊपर से ये नीचे आके इसको ब्रेक किया हुआ। ठीक है, तो ये लेवल ऑलमोस्ट एक एवरेज लेवल है। तो आप यहाँ पे क्या कर सकते हो, जैसे कि अगर सपोज आप पाँच मिनट करके आप देखते हो, ठीक है, तो ये जो लेवल आप देख लो, ये लेवल आप अगर आप यहाँ पे साइकोलॉजी क्या बता रहा है, देखो मार्केट यहाँ से ये कंटिन्यूस ऊपर चल रहा है और आपका रेड कैंडल कंपैरिजन में ग्रीन कैंडल का साइज जो है बड़ा बड़ा बन रहा है। ठीक है, बट अगर आप देखोगे शेडो की बात, ठीक है, ये जो शेडो बन रहा है, ये शेडो देखो ऊपर से रिजेक्शन लेकर के शेडो बना, फिर एक रेड कैंडल बना, तो आपको यहाँ पे देखना है कॉन्फर्मेशन एक मिलना चाहिए तभी जाके आपको प्लेस करना है, क्योंकि देखो इसने यहाँ से जो रिवर्सल लिया, फिर इसने रिवर्सल लिया, फिर बीच में एक गैप था, वो गैप को फुलफिल करने के लिए एक कैंडल को अपर डायरेक्शन के लिए जाना था, और उसके लिए देखो ये मार्केट जो है ये अभी अपर डायरेक्शन के लिए गया हुआ। ठीक है, तो आपको क्या करना देखना है, जब ये रिजेक्शन लेगा तो वहाँ पे आपका जो शेडो कितना बड़ा बन रहा है वो सब चीज़ आपको वहाँ पे देखना है। डायरेक्टली आपको कहीं पे प्लेस नहीं लेना, ये आपको गोल्डन पॉइंट फाइंड आउट करना होगा। जो चीज़ मैंने आपको बोला सब कुछ डिटेल अगर एक बार में समझने नहीं आता then पूरा वीडियो देखना, तो फिर आपको रिपीट करके देखना, विदाउट स्किप करके देखना, then तक आपको जो है क्लियरली समझ में आएगा। समझ रहे हो ना। आ, तो मैंने आज जो आप लोग को एक्सप्लेन किया कि आपको कैसे फाइंड आउट करना वीक देख के। देखो वीक देख के, उसके साथ ट्रेंड देख के, ठीक है। अगर आपका ट्रेंड डाउनवर्ड डायरेक्शन है, मेजर ट्रेंड है, then profitable trade will be down trade, ठीक है। बट आपको ऐसे एंट्री फाइंड आउट करना होगा जहाँ पे आपको डाउन ट्रेड मिल रहा होगा, ठीक है। बट अगर आप देख रहे हो मार्केट उस मतलब एक, एक लेवल को आके फिर मार्केट वहाँ से जब ये अपवर्ड डायरेक्शन के लिए जा रहा है, ठीक है, तो आपको देखना है अपवर्ड जा रहा है मतलब सेलर्स से बायर्स एंट्री स्ट्रॉन्गर होना चाहिए। अगर आप देख रहे हो रेड कलर का जो कैंडल है छोटा छोटा बन रहा है और जो ग्रीन कैंडल का जो साइज है बड़ा बन रहा है, दैट मीन्स वो क्या है कि वो जो प्रीवियस जो सपोर्ट लेवल है ना या फिर रेजिस्टेंस लेवल है उसको ब्रेक करना चाहिए, ठीक है। सो दैट आपको क्या करना है, उसी टाइप का लेवल पे जाके ही आपको ट्रेड लेना है। कहीं पे भी आप support and resistance line draw करके ट्रेड ले ले तो वैसे आपको नहीं करना है बिल्कुल भी, ठीक है। तो बस वीडियो अगर आपको अच्छा लगा है तो एक लाइक कर देना। इतना डीपली जैसे मैं आप लोग को एक्सप्लेन करता हूँ, इसका प्रीवियस वीडियो अगर आपने नहीं देखा है तो वो वीडियो भी देख लेना और बहुत कुछ आप लोग को सीखने को मिलेगा। चैनल को सब्सक्राइब करके रखना और एक वैल्यूएबल कमेंट कर देना। और हाँ, बहुत लोगों का मैसेज आ रहा था कि भाई मतलब मैं ज्वाइन होना चाहता हूँ, ज्वाइन होना चाहता हूँ, और ऐसे मैसेज करते हैं हाई हेलो हाई हेलो। भाई देखो, हाई हेलो करने के लिए मेरे पास उतना टाइम होता नहीं, बट एक मैसेज करो जिसमें सब कुछ आप एक्सप्लेन करके सेंड कर दो, मैं रीड कर दूँगा। बट सौ सौ मैसेज आप एक एक बंदे सेंड करोगे तो फिर मैं क्या कर सकता हूँ, मैं कुछ भी नहीं कर पाऊँगा। अपना मैसेज रीड करते रहूँगा तो फिर मैं अपना काम कुछ कर नहीं पाऊँगा, सिंपल से बात है। तो इसलिए मैं बोलता हूँ। और देखो मेरे पास दो ही ग्रुप है, मतलब तीन ग्रुप है। एक हो गया आपका ये पब्लिक ग्रुप, ठीक है, जो चीज़ आप देख रहे हो ये अपना जो है फ्री ग्रुप है। अब देख रहे हो ये आपका ऑलमोस्ट फोर थाउजेंड समथिंग फोर पॉइंट फोर के के आसपास सब्सक्राइबर है। और यहाँ पे आपको बग वगैरह सब कुछ मैं यहाँ पे पहले से अपडेट कर देता हूँ, कब वीडियो आएगा क्या है, फ्री सिग्नल भी हम लोग प्रोवाइड करते हैं, ठीक है। तो उसके बाद जो है मेरे पास दो ग्रुप है, तो दो ग्रुप में से आपको मैं यहाँ पे दिखा देता हूँ। एक होता है आपका deep deep winner S I P, अरे सॉरी यार, एक्चुअली क्या है ना भाई, अभी साइक्लोन चल रहा है यहाँ पे, ठीक है, बहुत ज़्यादा हवा वगैरह हो रहा है, तो यहाँ पे करंट वगैरह का इशू है, इन्वर्टर में इतना चार्ज है नहीं कि जो, ठीक है। तो चलो ये जो है आप मतलब क्या कि डीप विनर एस बी I P आप देख रहे हो, ये मेरा S B I P group है और इसका जो है ये पेड ग्रुप है, ठीक है। सिंपली ये पेड ग्रुप है जिसमें मैं डेली के चार से पाँच सिग्नल देता हूँ, एक्यूरेट सिग्नल देता हूँ। जैसे आप देख सकते हो मैंने आज जो सिग्नल दिया था यहाँ पे चार सिग्नल पाँच सिग्नल प्रोवाइड किया था, पाँचों के पाँच I T M था, ठीक है। देखो पाँच के पाँच I T M भी होता है, अगर एक बंदा दो डॉलर का भी ट्रेड लेता है एक ट्रेड, तो आराम से वहाँ पे दस से पंद्रह डॉलर प्रॉफिट कर लेता है, ठीक है।
अगर दस डॉलर भी डेली मतलब सेवन हंड्रेड रुपीज़, तो महीना आप बीस से तीस हज़ार तो आराम से यहाँ पे अर्न कर ही लेते हो। और सिंपल सा बात है, मैंने जितना देखा है जो बंदे थ्री थाउजेंड दे के पेमेंट दे के ज्वाइन करते हैं तो वो लोग एक डॉलर का ट्रेड नहीं लेते हैं, दो डॉलर का नहीं लेते, मिनिमम दस डॉलर, चालीस डॉलर, पचास डॉलर का ही ट्रेड लेते हैं, ठीक है। तो चीज़ है कि प्रॉफिट आराम से हो जाता है। ये एस बी I P group है, आप देख सकते हो। मैंने ये आज के रिजल्ट है, फिर मैं कल का आपका दिखा रहा हूँ। मैंने ऑलरेडी सात दिन का मैंने हिस्ट्री आप लोग को दिखा दिया था, ये कल का हिस्ट्री था, ठीक है। जैसे यहाँ पे आप चार सिग्नल दिया था, चारों के चार I T M हुआ था, तो उसका पहला दिन का भी आपको दिखा देता हूँ। अब पूरा कंप्लीट देखो, देखो ट्रांसपेरेंट देखो, यहाँ पे मैंने चार सिग्नल दिया था, चारों के चार I T M था। उसके बाद वाला उसका प्रीवियस प्रीवियस दिन मैं आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पे देखो मैंने चार सिग्नल दिया था, तीन I T M हुआ था। देखो आपको एक्यूरेट सिग्नल यहाँ पे मिलेगा। यहाँ पे देखो फिर मैंने पांच सिग्नल दिया, पाँच हो गए, पांच I T M हुआ था। तो ऐसे एक्यूरेसी सिग्नल अगर पांच सिग्नल भी डेली मिलता है, और उसके साथ मैंने तो जितना देखा है मैक्सिमम एटी परसेंट लोग जो है मेरा S V I P member free V I P में भी है, ठीक है। तो फ्री वी I P के लिए आपको क्या करना है, सिंपल सा बात है, मैं आपको यहाँ पे सर्च कर देता हूँ डीप विनर, ये है आपका फ्री वी I P. यहाँ पे फोर हंड्रेड मेंबर समथिंग है शायद, सॉरी ये आपका एस वी I P आ गया क्या, ये फ्री वी I P है, ठीक है। तो आप देख लो यहाँ पे जो है आप, मैंने ग्रुप इसका भी रिजल्ट शेयर किया हुआ था। आज मैंने तीन सिग्नल दिए थे, कुछ लोगों का ये तीनों के तीनों आईटीएम थे, कुछ लोगों का ये एक रिफंड हुआ था, ठीक है। तो ये आपका आज का रिजल्ट है। उसका प्रीवियस वाला देखो, यहाँ पे तीन सिग्नल दिया था, दो आईटीएम हुआ था, एक ओटीएम हुआ था। उसका प्रीवियस वाला दिन देखो, यहाँ पे तीन सिग्नल दिया था, तीनों के तीनों आईटीएम हुआ था, ठीक है। तो देखो भाई, अगर आपको मैं दिन में आठ सिग्नल भी देता हूँ, आप क्या करना, यहाँ पे फ्री वीआईपी भी ज्वाइन हो जाओ, एस वीआईपी भी ज्वाइन हो जाओ, ठीक है। Three thousand rupees thirty days के लिए है चार्जेस एस वीआईपी ग्रुप का। देखो हंड्रेड रुपीज़ मेरे हिसाब से पर डे अगर सिग्नल का चार्जेस ले रहा हूँ तो उतना ज़्यादा है नहीं, और इसको मैं कम भी कर दूंगा अगला महीना से, ठीक है। कुछ लोग हैं जो एफर्ट नहीं कर सकते, मैं चाहता हूँ हर किसी के लिए हो, और पंद्रह सौ दो हज़ार के लिए मैं काम नहीं करता, मैं इसलिए मतलब वो अमाउंट लेता हूँ क्योंकि जो मेरा जो मेहनत रहता है डेली के पाँच छः घंटा जो मैं वेस्ट करता हूँ उसके लिए थोड़ा बहुत मुझे मिलता है, क्योंकि मुझे पता है कि उससे कई गुना आप प्रॉफिट करते हो। लोग एक एक दिन में तीन चार हज़ार पाँच हज़ार प्रॉफिट कर ही लेते हैं, ठीक है। तो मुझे दे रहे हो आप महीना में तीन हज़ार, तो उससे ज़्यादा चार्जेस तो मैं नहीं ले रहा हूँ, और इतना एक्यूरेसी सिग्नल आपको कोई कहीं पे प्रोवाइड नहीं करेगा, ठीक है। तो अगर किसी को फ्री वीआईपी ग्रुप ज्वाइन होना, ये जो ग्रुप है आप देख रहे हो फोर हंड्रेड फाइव मेम्बर्स हैं, डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा quotex account create करने का। quotex अकाउंट आप क्रिएट कर लो, लिंक के थ्रू ही जाना, ठीक है। अगर आपका पहले से अकाउंट है, ये लिंक को कॉपी करके दूसरी ब्राउज़र या फिर गूगल क्रोम का इनकॉग्निटो मोड पे जाके या फिर आपका हिस्ट्री क्लियर करके वहाँ पे पेस्ट करोगे, then आपका मेरे लिंक के थ्रू एक अकाउंट क्रिएट हो जाएगा दो मिनट में।
ठीक है। उसके बाद आपको क्या करना है, वो जो आपका ट्रेडर आईडी है प्लस उसमें आप जो डिपॉजिट करोगे, मिनिमम डिपॉजिट ट्वेंटी डॉलर है, बट मैं सजेस्ट करता हूँ एटलीस्ट पचास डॉलर का बैलेंस रखो, ताकि यह है कि पर ट्रेड अगर आप चार पाँच डॉलर का भी ले सकते हो देन डेली के आराम से एक अफोर्डेबल आप प्रॉफिट निकाल सकते हो ग्रुप से, ठीक है। बस वही है। और वीडियो अगर आपको अच्छा लगा है तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना, लाइक कर देना, कमेंट कर देना। और जिसका जिसका डाउट था कि मुझ मेरे साथ मेरे सिग्नल यूज़ करना है तो आप लोग होपफुली आपको क्लियर हो गया होगा। मेरे दो सिग्नल ग्रुप है, एक आपका फ्री वीआईपी सिग्नल है और एक एस वी I P group है। S V I P group paid है जिसमें आपको थर्टी डेज का थ्री थाउजेंड चार्जेस लगता है। और आपका अगर फ्री वीआईपी है तो आप मेरे लिंक के थ्रू quotex अकाउंट क्रिएट करके उसमें आप डिपॉजिट करके ट्रेड कर सकते हो, ठीक है। तो मैं आपको फ्री वीआईपी ग्रुप में ऐड कर दूंगा, बस वही है। तो मिलते हैं कल, एक वीडियो आएगा जिसमें आप लोगों को बताऊंगा कि मैक्रो और माइक्रो SNR LEVEL, ठीक है। मैक्रो SNR LEVEL क्या होता है, माइक्रो SNR LEVEL क्या होता है। और कल जो है हम लोग तीनों जो मैंने तीन क्लास वीडियो बताऊंगा उस बेस पे मैं आप लोग को लाइव ट्रेड लेके दिखाने वाला हूँ, ठीक है। तो होपफुली आपको गोल्डन पॉइंट मिल गया होगा, जो मैं बताना चाहता था समझ में आ गया होगा। तो बस एक लाइक करके, एक कमेंट करके दिखा देना कि हाँ आपको ये वीडियो पसंद आया बोल के। मिलते हैं कल के वीडियो पे, बाय बाय।